अगर आप व्रत के लिए कोई ऐसी रेसिपी तलाश रहे हैं जिसे बनाने में समय बहुत कम लगे, रेसिपी टेस्टी हो, साथ ही जिसे बनाने में ज़्यादा ऑयल या घी का भी इस्तेमाल ना हो, तो ये रेसिपी आपके लिए सही रहेगी। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक बोल में डाल देना है एक कप राजगिरी का आटा। अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच समा के चावल का आटा, जो कि व्रत में खाए जाते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, केवल राजगिरी के आटे से भी ये रेसिपी बनाई जा सकती है। आधा चम्मच इसमें साबुत जीरा डाला है। स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे, व्रत वाला जो नमक होता है ना बस वही। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाला है, एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाल दी है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दें। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देना है। अब आपको इसमें डालना है पानी। अभी मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा पानी मैं और डाल देती हूँ। अगर आप व्रत में हरी मिर्च, हरा धनिया या जीरा इनमें से कुछ भी नहीं खाते हैं तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ना मैंने नाश्ता बनाने के लिए ये देखिए इस तरीके का एक घोल बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे ना आप पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखें। अब यहाँ मैंने एक कच्चा आलू लिया है। आलू को ना आपको छील लेना है, इसका जो छिलका है वो निकाल देंगे। कच्चे आलू से ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनेगी। अब आपको करना क्या है, एक बर्तन में पानी लेना है और इसमें ना इस आलू को घिसना है। बारीक वाला ग्रेटर लेना है, उससे आलू के लच्छे बनाने हैं। पानी में घिसने से ना लच्छे काले नहीं पड़ेंगे। अब आपको इन आलू के लच्छों को बहुत अच्छे से धोना है। दो से तीन बार धो लें और अच्छे से इन्हें निचोड़ लेना है। अब देखिए आलू के लच्छों को धोकर निचोड़ने के बाद मैंने इन्हें इस बैटर में डाल दिया है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। बहुत ही कम मेहनत में बिना किसी झंझट के, बिना आलू उबाले बहुत ही मज़ेदार सी ये vrat ki recipe तैयार हो जाती है। अभी ये जो बैटर है ना थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था। रेस्ट पर जब हमने रखा ना तो राजगिरी के आटे और समा के चावल के आटे ने पानी को थोड़ा सोख लिया था, तो इसलिए थोड़ा पानी डालकर मिक्स कर दिया है। अब गैस पर एक पैन रखा है जिसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे। व्रत के लिए इसे बना रहे हैं तो घी में बनाएंगे, वैसे आप चाहें तो इसे ऑयल में बना सकते हैं। अब इसमें ना थोड़े से सफ़ेद तिल डाल दिए हैं। सफ़ेद तिल ना व्रत में खाए जाते हैं इसलिए मैंने डाले हैं। अगर आप तिल नहीं खाते हैं व्रत में तो स्किप कर सकते हैं। अब जो बैटर तैयार किया उसे इसमें डालेंगे और इसे ऐसे गोल गोल फैला देंगे। बहुत ज़्यादा इसे मोटा नहीं रखेंगे। अब लो फ्लेम पर इसे हमें सेकना है। ढक देते हैं और ढककर लगभग दो मिनट के लिए एक तरफ से सिकने देते हैं और दो मिनट बाद ऊपर से देखिए ये ड्राई दिखाई दे रहा है। अब आप ना इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा दें। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा घी भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे बहुत कम घी में बना रही हूँ। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया है। अब इसे पलट करना दबा दबा कर सेक लेना है।
बस इसे पकाते समय आपको ध्यान रखना है कि फ्लेम लो रखना है ताकि से इसमें जो आलू है ना वो अच्छे से कुक हो जाएं। तो दोनों ही तरफ से हल्का हल्का दबा दबा कर इसे मैंने सेक लिया है। नाश्ता हो चुका है तैयार। तो बस इसे निकाल लें और सारा नाश्ता इसी तरीके से बनाकर तैयार करें। अगर आपने व्रत में एक बार ये रेसिपी बनाकर खा ली ना तो आप हमेशा व्रत में यही नाश्ता खाना पसंद करेंगे। अब आप इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। इसे आप दही के साथ या व्रत वाली किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको आज की ये टेस्टी vrat ki recipe पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो करें।